हेलो फ्रेन्टस आप सब का हमारे चैनल में स्वाकत है आपसब कैसे हैं फ्रेन्टस आई हो आप सब बहुत अच्छे होंगे हर हर महादेव प्रेंटस हम भीज लेकर के आए हैं जल और ये जल हमें चड़ाना है कुराल सी गाउं में वहाँ सिम्मंदीर है वहाँ पर हमें चल चड़ाना है तो चलिए फ्रेंट्स चलते हैं तो यह इसमें मेरे ममी पापा है और मैं हूँ और यह सिवनेश है और ये बख्चन और गाउं में से ही है चलिए तो फ्रेंट्स कितना अच्छा लगता है सामन के महीने में जब सा भी घटा होकर के कावड लेने जाते हैं और लगातार भोले बाबा के जैकारी लगते रहते हैं तो कितना अच्छा लगता है बहुत कावड या रस्ते पे चल रहा है बहुत ज्यादा कितनी उमंग उत्साह के साथ फ्रेंड्स सामन में कावड लेने के लिए बहुत कावड़िया जाते हैं देखिए यहां पर कावड रखी हुई थी है कितना अच्छा लगता है जो कितने सारे कावड़िया एकटे होकर करके चलते हैं लेकिन जिस रास्ते से हम गए थे तो इस पर ज्यादा कावड यह नहीं था वह मुझे फढ़नागर वाला रास्ता है जो उस पर बहुत ज्यादा कावड चल रहा है और डांक कावड चल रही है अब तो इसना कष्ट भोगता है फावडिया फोले बाबा सबकी मनुकामना को पूर करें देखें इस इसने जल बांध रखा है बच्चा है प्रेशान हो जाता है बार बार तो देखें यह मंदिर है यहां पर हम यहां शहुट से दूब कापी हो चुकी थी तो यहां पर हमने आराम क दिया और रेंट्स जो हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो लाइक कर देना और जो हमारे चैनल पर नए है वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो देखें फिर हम जल उठा करके चल दिये थे अराम करने के बाद और फिर जब हम सा कुराल सी से पहले विक ग देखें पहले अरु आपको अच्छा जागा रहा है वहत अच्छा जागा रहता था वह अलवा पूरी सब्सक्राइब कर दाए था हां था वह इस बजन काने वाले की आए बैस आए वह थे कि कितने और सुबह चार बजे तक तीन-चार बजे तक जागरन कंप्लीट हो चुपा था तो फिर हम जल उठा करके फिर सुबह तो मैं वीडियो बना नहीं पाई चार बजे से ये कोई 10-11 बजे के करीब भी बनाई थी तो फिर फिर हमें दूप हो गई थी तो हम फिर एक स्कूल में रुके बच्चों के जूलने के लिए होते हैं तो हम सब का मन हुआ हम जूल लेते हैं तो देखिए बोलते हैं न सावन में जूलना जरूरी होता है जूलना चाहिए तो फिर हम जूला जूले हमने यहां पर इंजॉय किया पुरी मस्ती की जैसे बच्चे करते हैं न बच्पन में इस तरह यह ममी है और यह मैं हूँ देखिए और यहां पर शिवनेश पहले शिवनेश ने और शिवनेश आया था यहां को तो गिर गया था वह जोड़ से मैंने कहा मैं करूंगी वाई मुझे डर लगता था क्योंकि मैंने भी पहले कभी नहीं देखिए मैं कह रही हूँ वाई मुझे तो डर लगता है मैं आराम से आऊंगी और फिर शिवनेश ने देखे शिवनेश को मतलब मस्तीजी करके हमारी थकांजी दूर हो चुकी थी तो देखे शिवनेश को और फिर चल दिये हम अराम करने के बाद कुछ देर वहां मस्ती करने के बाद देखे और बस अब सीदा गाउं में गाउं में जाएंगे और शिवरात्री है जल चड़ाएंगे और फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना तो फिर मिलते हैं आपसे एक अगली वीडियो में तब तक के लिए हर हर महा देव